साइड खबरों के लिए सब्सक्राइब करें FLAME MEDIA और उसके बाद बेल आइकन को प्रेस करें ताकि सबसे पहले आपको मिले एक्सक्लूसिव खबरें। आकांक्षा दुबे को लेकर अब तक की सबसे बड़ी खबर है। आकांक्षा के एक नहीं, दो नहीं, बल्कि चार चार करीबियों ने पहली बार वो सब कुछ बोल दिया है जो लोग जानना चाहते थे, जो पुलिस जानना चाहती थी, जो कोर्ट जानना चाहती थी, और इन चार करीबियों ने सब कुछ सच सच उगल दिया है, बता दिया है। समर सिंह और आकांक्षा दुबे की शादी कंफर्म हो गई थी, तारीख भी तय हो गई थी, सब कुछ फिक्स हो चुका था, मगर फिर समर सिंह ने कर दिया डबल क्रॉस और हो गया काम तमाम। उसके बाद आकांक्षा को भी दूसरी दुनिया में पहुंचा दिया गया। तो क्या है पूरा सच, कौन है वो चार करीबी और क्या क्या खुलासे उन्होंने किए हैं, सब कुछ आपको दिखाते हैं, बताते हैं। आप इस वीडियो को तुरंत शेयर करें और कमेंट बॉक्स में आकांक्षा के इस पूरे सच पर अपनी राय जरूर दें, कमेंट जरूर करें। तो आकांक्षा दुबे को दुनिया छोड़े करीब 2 महीने होने को हैं। समर सिंह भी जेल के अंदर बंद है, मगर कुछ ऐसा कंक्रीट अब तक निकलकर नहीं सामने आ रहा था जिससे लगे कि हाँ अब समर सिंह का खेल खत्म, अब समर को कोई बचा नहीं पाएगा। अब इंतजार जो अब तक हो रहा था वो इंतजार अब खत्म होने जा रहा है, क्योंकि समर सिंह को लेकर, आकांक्षा को लेकर, इन दोनों के बीच के रिश्ते को लेकर सबसे बड़ा खुलासा हुआ है। और ये खुलासा किसी एक ने नहीं बल्कि चार चार लोगों ने किया है। जी हाँ, कोई एक बोलता तो मान सकते थे कि कुछ गलत भी हो, लेकिन चार लोगों ने एक बात बोली है, एक बार बोली है और समर का काम तमाम कर दिया है। और ये सारा सब कुछ सिलसिलेवार तरीके से आपको बताते हैं। समर सिंह और आकांक्षा दुबे की शादी होने वाली थी। जी हां, समर और आकांक्षा की शादी तय हो गई थी, बाकायदा दोनों के बीच एंगेजमेंट भी हो चुकी थी, शादी की तारीख भी तय हो चुकी थी और ये बात कोर्ट में भी बता दी गई है, पहुंचा दी गई है। अब शादी क्यों टूट गई, समर ने क्या डबल क्रॉस किया, वो बताएंगे, लेकिन पहले देखिए करीबियों के बयान कोर्ट में क्या पहुंचाए गए। सबसे पहले आकांक्षा के हेड ड्रेसर रेखा मौर्य ने अपना बयान दर्ज कराया। कोर्ट में पहुंचाए गए बयान में रेखा मौर्य ने बताया कि आकांक्षा और समर का रिश्ता शादी में बदलने वाला था, जिससे आकांक्षा पहले तो काफी खुश थी, लेकिन बाद में आकांक्षा परेशान रहने लगी और समर सिंह का नाम लेकर समर की बात आने पर आकांक्षा बेहद ज्यादा परेशान होने लगती थी। रेखा मौर्य ने बताया कि अपने आखिरी दिनों में आकांक्षा बेहद ही ज्यादा मेंटली तरीके से टॉर्चर्ड फील करती थी। आकांक्षा के मेकअप आर्टिस्ट अमित वर्मा ने भी रेखा मौर्य के बयान की बातों की पुष्टि की है और अमित वर्मा ने बताया कि आकांक्षा और समर सिंह अपने रिलेशन के पहले ही साल में शादी करने वाले थे, लेकिन समर सिंह इस शादी से पीछे हट रहा था क्योंकि उसके और भी लड़कियों के साथ ताल्लुकात हो रहे थे, जिससे आकांक्षा बेहद ज्यादा परेशान रहने लगी थी। अमित वर्मा का बयान भी कोर्ट तक पहुंचा दिया गया है। आगे देखिए, भोजपुरी फिल्म निर्देशक मंजुल ठाकुर ने भी अपना बयान दर्ज कराया है और बिल्कुल वही बातें बोली हैं। मंजुल ठाकुर ने बताया कि खुद आकांक्षा ने ही उन्हें बताया था कि वो और समर सिंह शादी करने वाले हैं और उसके बाद आकांक्षा ने ही बताया कि समर सिंह ने उसे धोखा दिया है और वो बहुत कुछ गलत कर रहा है। आकांक्षा की एक और करीबी दोस्त इशिका सिंह ने भी बताया कि समर सिंह के साथ आकांक्षा की शादी की तारीख तक तय हो गई थी, बस दोनों को ऐलान करना था, मगर ऐन वक्त पर समर पीछे हट गया क्योंकि समर सिंह आकांक्षा को सिर्फ इस्तेमाल करना चाहता था, शादी से भाग रहा था, बच रहा था। वहीं उस रात होटल में आकांक्षा के साथ आने वाले संदीप सिंह ने भी पुलिस को बताया था, खुलासा किया था कि आकांक्षा को समर और उसका दोस्त संजय सिंह लगातार प्रताड़ित करते रहते थे, बुरा भला कहते थे, पेमेंट रोक कर रखते थे, जिससे आकांक्षा बेहद ज्यादा परेशान रहने लगी थी। अब आगे की कहानी समझिए, वो ये है कि समर सिंह ने आकांक्षा के साथ डबल क्रॉस कर दिया था और इसी वजह से रिश्ता भी टूट गया था। एक तरफ तो आकांक्षा के साथ रिलेशन में होने का झूठा नाटक करता था और दूसरी तरफ उसी वक्त समर सिंह एक नहीं बल्कि दो दो और लड़कियों के साथ रिलेशन में था और समर सिंह का मकसद सिर्फ यूज एंड थ्रो का रहता था। समर सिंह सिर्फ इस्तेमाल करना चाहता था, लेकिन आकांक्षा शादी करना चाहती थी, अपना घर बसाना चाहती थी। लेकिन समर ने साफ साफ आकांक्षा को इस बात के लिए मना कर दिया था और हालात ये थे कि समर सिंह ने आकांक्षा को पब्लिकली कई बार टॉर्चर भी किया था, कई बार सभी ने ये देखा था, सभी जानते थे और आकांक्षा ने अपने मेकअप आर्टिस्ट और हेयर ड्रेसर को भी कई बार ये बातें बताई थी। यानी कि सब कुछ पहले से तय था, समर सिंह को शादी नहीं करनी थी, जबकि दूसरी तरफ आकांक्षा शादी करना चाहती थी। समर सिंह ने जानबूझकर डबल क्रॉस किया, दूसरी लड़कियों के साथ भी एक ही वक्त में रिलेशन में रहा और फिर जब आकांक्षा से मन भर गया, आकांक्षा को पूरा का पूरा इस्तेमाल कर लिया तो उसे खत्म करने की प्लानिंग बना ली, जैसा कि आकांक्षा की मां का कहना है कि, और फिर आकांक्षा को खत्म कर दिया गया। ये सारी बातें, ये सारे सबूत, सारी गवाही कोर्ट पहुंच चुकी है, कोर्ट में इन्हें दाखिल किया जा चुका है और बताया जा रहा है कि इसीलिए समर सिंह को जमानत भी नहीं मिली। हालांकि समर के वकीलों ने हाईकोर्ट जाने की बात कही है, लेकिन हाईकोर्ट में भी ऐसे हालात में जमानत नहीं मिलेगी और जब समर सिंह जेल के अंदर ही सड़ेगा तो उसे एहसास होगा कि उसने क्या किया है, कितना बड़ा गलत किया है। फिलहाल तो ऐसा ही लग रहा है। तो इस पूरे खुलासे पर, इस पूरे मामले पर आपका क्या कहना है, कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताएं, वीडियो को शेयर भी करें। दोनों पक्षों की तरफ से दलील दी गई और इन्हीं दलीलों के बीच में बड़े बड़े खुलासे हुए। सरकारी वकील की तरफ से खुलासा किया गया कि 25 मार्च को जब आकांक्षा के साथ वो सब कुछ अंधेर हुआ तो तब समर सिंह गोरखपुर में नहीं था बल्कि मऊ में था। जी हां, जो अब तक समर कहता रहा था कि वो गोरखपुर में था और फिर अगले दिन वाराणसी आया, तो ये सब कुछ झूठ था और एक झटके में इस पूरे झूठ का, पुलिंदे का झूठ के पर्दाफाश हो गया। समर सिंह की लोकेशन के मुताबिक वो रात को मऊ में था और ये करीब 2 से 3 बजे का वक्त था।
उसी वक्त समर सिंह ने आकांक्षा दुबे को फोन भी किया था। रात के 2:14 पर पहला फोन हुआ, लेकिन उसमें कोई बातचीत नहीं हो पाई। लेकिन अगले मिनट यानी कि रात के 2:15 पर समर सिंह ने आकांक्षा को दूसरी बार फोन किया और फिर उस फोन कॉल में दोनों के बीच 41 सेकंड की बातचीत हुई। अब यहां पर समझिए, समर सिंह कहता रहता है कि उसके फोन में आवाज नहीं आ रही थी, आकांक्षा की बात नहीं हो पा रही थी। तो सवाल कोर्ट में यह भी उठा कि आवाज नहीं आने पर 5 सेकंड, ज्यादा से ज्यादा 10 सेकंड बात की जाती है या फिर फोन में इंतजार किया जाता है। तो ऐसे में 41 second Samar Singh phone call पर क्या कर रहा था? अगर उसे आवाज नहीं आ रही थी तो फोन काट क्यों नहीं दिया? 41 सेकंड तक इंतजार क्यों किया? यानी कि एक और झूठ का पर्दाफाश यहां पर हो गया कि समर सिंह की ही आखिरी बार आकांक्षा से बात हुई थी और समर सिंह से बात करने के बाद ही आकांक्षा को खत्म कर दिया गया, ये भी यहां पर साफ हो गया। अब हैरानी की बात यह भी कि इसी फोन कॉल के वक्त समर सिंह की लोकेशन मऊ में थी, यानी कि वो गोरखपुर में नहीं था और वो लगातार झूठ बोल रहा था कि वो गोरखपुर में था, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं था। अब ये लोकेशन जो कि फोन की लोकेशन थी उसके आधार पर बिल्कुल कंफर्म हो चुका है। आगे देखिए, समर सिंह ने बार बार कहा था कि वो सुबह वाराणसी पहुंचा था, लेकिन ये भी झूठ है। जी हां, समर सिंह की लोकेशन के मुताबिक वो सुबह 2:15 बजे आकांक्षा से बात करने के बाद ही वाराणसी के लिए रवाना हो गया। यानी कि समर सिंह को पता चल चुका था कि अब आकांक्षा को खत्म कर दिया जाएगा और हो सकता है कि वो ये देखने के लिए वाराणसी पहुंचा हो कि आकांक्षा का पूरा काम तमाम हुआ कि नहीं है, आकांक्षा पूरी तरह से खत्म हुई कि नहीं हुई। हालांकि ऐसा अनुमान ही लगाया जा रहा है। आगे देखिए, सुबह सुबह 5 बजे के आसपास ही समर सिंह की लोकेशन वाराणसी में मिल गई। वाराणसी में चांदमारी क्षेत्र के जयप्रकाश नगर में, जी हां बिल्कुल ध्यान से सुनिए, समझिए कि वाराणसी में चांदमारी क्षेत्र के जयप्रकाश नगर में सुबह सवेरे समर सिंह की वाराणसी में लोकेशन डिटेक्ट हुई और यह भी कोर्ट में सरकारी वकील ने बताया कि सुबह सुबह ही समर वाराणसी पहुंच चुका था। हालांकि समर सिंह ये भी कहता रहा था कि वो एयरपोर्ट जाने के लिए वाराणसी आया था, उसे मुंबई जाना था और उसके लेकिन तुरंत बाद समर सिंह की लोकेशन लखनऊ रूट पर पाई गई, यानी कि वो लखनऊ के लिए रवाना हो गया, एयरपोर्ट गया ही नहीं। अब जब समर को पता चला होगा कि आकांक्षा का पूरी तरह से काम तमाम कर दिया गया है, आकांक्षा को खत्म कर दिया गया है, तो उसके बाद वो सीधे सीधे लखनऊ के लिए रवाना हो गया और ये खुलासा भी कोर्ट में हो गया। अभी तो सिर्फ जमानत खारिज हुई, अभी तो ट्रायल चलेगा, ट्रायल केस में सुनवाई होगी, सबूत और गवाह पेश किए जाएंगे और उसके बाद समर सिंह को कड़ी से कड़ी सजा होगी। ये सभी का मानना है, ऐसा आकांक्षा दुबे की मां के वकील का भी मानना है। तो आप क्या मानते हैं, आप क्या जानते हैं? कमेंट बॉक्स में आप भी जरूर बताएं, वीडियो को शेयर भी करें। FLAME MEDIA report.